डियर फ्रेंड्स, अभी हम कुछ जियोग्राफिकल टर्म्स के बारे में समझेंगे जो कि कोई भी एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है, जैसे कि Strait, उसके बाद चैनल, उसके बाद हम समझेंगे Isthmus, उसके बाद Gulf. तो पहले हम समझते हैं Strait क्या है। देखिए, a naturally formed narrow waterway that connects two larger bodies of water. जो Strait है ना, वो एक नैरो नैरो वाटर बॉडीज है। यहाँ पर देखिए, ये जो पार्ट्स आप देख पा रहे हैं ना, ये जो नैरो वाटर बॉडीज है, ये वाला, that connect two larger bodies of water, जो कि two larger bodies of water को कनेक्ट करते हैं। इस नैरो वाटर बॉडीज को हम Strait बोलते हैं, ठीक है, इसको हम Strait बोलते हैं। नेचुरली फॉर्म होता है, नैरो वाटर बॉडीज है, और उस नैरो वाटर बॉडीज के द्वारा टू लार्जर वाटर बॉडीज को कनेक्ट करते हैं, इसको हम Strait बोलते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पर देखिए, राइट साइड में पाक Strait, इसको हम बोलते हैं पाक Strait, जो कि साउथ india और india नॉर्दर्न साउदर्न साइड में साउथ india और श्रीलंका को अलग करते हैं ये पाक Strait. और ये जो पाक Strait है ना, ये कौन सा दो वाटर बॉडीज को कनेक्ट करता है? यह है Bay ऑफ बंगाल और Gulf of Mannar. Gulf of Mannar और Bay ऑफ बंगाल को इस वाटर बॉडीज के जरिए कनेक्ट करते हैं, इसको हम Strait बोलते हैं। अभी हम समझेंगे चैनल क्या है। चैनल देखिए, एक ये Strait जैसा ही है। Its length of water wider than a strait, joining two larger areas of water such as seas. Seas या फिर ओशन ये कह लो, मतलब ये Strait से थोड़ा सा ज़्यादा लंबा है, ठीक है। Length of wider than a strait, ठीक है, Strait से थोड़ा सा लंबा है। जैसे कि एक एग्जांपल यहाँ पर इंग्लिश चैनल आप देख पा रहे हो, the English Channel in is in Europe, Europe continents का इंग्लिश चैनल, जो कि it is one of the world's busiest shipping areas, जहाँ से शिप जहाज चलते हैं, linking southern England, linking the southern England the United Kingdom to the northern France. United England का यूनाइटेड किंगडम का इंग्लैंड और फ्रांस को कनेक्ट करता है ये इंग्लिश चैनल, ठीक है। Strait से थोड़ा सा लंबा या फिर वाइडर होगा, ठीक है, इसको हम चैनल बोलते हैं।
नेक्स्ट हम समझेंगे isthmus. A narrow piece of land, land ये नैरो पीस ऑफ लैंड यहाँ पर देखिए इस पार्ट की हम बात कर रहे हैं। A narrow piece of land with water on each side, दोनों साइड में वाटर होगा, ठीक है। That join two larger piece of land, और दो लार्जर पीस ऑफ लैंड को इस नैरो पीस ऑफ लैंड के द्वारा कनेक्ट किया जाता है, इसको हम Isthmus बोलते हैं, ठीक है। टू पीस ऑफ लैंड दोनों साइड में वाटर बॉडीज होगा और टू पीस ऑफ लैंड इस narrow water narrow piece of land को हम Isthmus बोलते हैं, ठीक है। दोनों साइड में वाटर बॉडीज होगा और टू लार्जर लैंड को पीस ऑफ लैंड को कनेक्ट करता है, इसको हम Isthmus बोलते हैं। अभी हम समझेंगे Gulf क्या है। यहाँ पर देखिए, a part of the sea that is almost surrounded by land, और a gulf is a large inlet from the ocean into the land masses, typically with a narrow opening than a bay. देखिए, part of the sea that is almost surrounded by land, gulf ये है जिसके लगभग चारों ओर ज़मीन है और थोड़ा सा जो हिस्सा है वो वाटर बॉडी से, इसको हम Gulf बोलते हैं। यहाँ पर देखिए, अगर हम यहाँ पर देखिए ये वाला जो हिस्सा है यहाँ पर लैंड एरिया है, यहाँ पर भी लैंड एरिया है, यहाँ पर भी लगभग लैंड एरिया है। ये वाला जो हिस्सा है ये वाला सिर्फ और सिर्फ वाटर बॉडीज हैं, इसको हम Gulf बोलते हैं, ठीक है। तीनों साइड में ज़मीन है और एक ही साइड में वाटर बॉडीज हैं। A gulf is a inlet from the inlet from the ocean into the land masses. जो ओशन से ओशन से एक नैरो वाटर बॉडीज के द्वारा ज़मीन के अंदर वाटर बॉडीज इंटर करते हैं ना, इस हिस्से को हम इनलेट बोलते हैं। यहाँ पर देखिए ये, ये जो वाला है ये इनलेट है, इसको इस नैरो वाटर बॉडीज को हम इनलेट बोलते हैं, ठीक है। जो almost surrounded by land area, इसको हम Gulf बोलते हैं। यहाँ पर देखिए Gulf एंड बेस का डिफरेंस क्या है। देखिए Gulf तो मैंने बोल ही दिया, part of the sea, part of the ocean that is partly surrounded by land, partly surrounded by है, लगभग चारों ओर लैंड एरिया है, इसको हम Gulf बोलते हैं। लेकिन जो Bay है ना वो usually smaller than gulf. Body of water that is partly enclosed by land, land के बीच में तो है ही, And is usually smaller than Gulf. Gulf से थोड़ा सा छोटा है, Gulf से थोड़ा सा छोटा है, इसको हम Bay बोलते हैं। Thank you for watching this video.